Hello everyone, this is Sabiha Noor. Welcome back to our channel Stairs to Excellence. आज हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं Piaget's Cognitive Development Theory. ये थ्योरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको फाइव नहीं बल्कि सेवन स्टार मार्क कर लें, क्योंकि ये थ्योरी आपको B.Ed में तो आएगी ही आएगी, साथ ही साथ B.Ed के बाद अगर आप कोई टीचिंग जॉब से रिलेटेड एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ भी आपको ये थ्योरी बहुत हेल्प करेगी और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। सो, इसीलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी में कितने स्टेजेस दिए हैं, वो स्टेजेस क्या है, आ, इनकी थ्योरी को क्यों क्रिटिसाइज़ किया गया है और आ, किस चीज़ के लिए इनको सपोर्ट मिला है ये थ्योरी में। तो ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे इस सेशन में। और सेशन शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो पसंद आता है तो एंड में लाइक ज़रूर करें। तो सेशन स्टार्ट करते हैं। अब कोग्निशन का मतलब क्या होता है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। The term cognition is derived from the Latin word cognoscere which means to know और टू रिकॉग्नाइज और टू कंसेप्चुलाइज। अब कोग्निशन वर्ड आया है लैटिन वर्ड कोग्नोसियर से, जिसका मतलब होता है टू नो, मतलब कोई चीज़ जानना, टू रिकॉग्नाइज कुछ पहचानना, और टू कंसेप्चुलाइज कोई भी कंसेप्ट को फॉर्म करना। कॉग्निटिव डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है? The term cognitive development refers to the process of growth and change in intellectual mental abilities such as thinking, reasoning and understanding. Mental abilities में या मेंटल, अ, जो है स्ट्रक्चर में जो भी चेंजेस होते हैं वो होता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे एक इंसान, अ, सीखता है कोई भी चीज़, रिमेंबर करता है, अंडरस्टैंड करता है, प्रॉब्लम सॉल्व करता है और इमेजिन कर सकता है। सो ये सारी एक्टिविटीज़, ये सारे प्रोसेस जो भी माइंड से रिलेटेड होते हैं वो होता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। बात समझ आई? तो अब हम कुछ की कंसेप्ट डिस्कस कर लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस थ्योरी में। सबसे पहला है स्कीमा। स्कीमा क्या होता है? Knowledge that help us to interpret and understand the world. ऐसी नॉलेज जो हमें मदद करती है, हेल्प करती है अपने वर्ल्ड को समझने के लिए, अपने सराउंडिंग्स को समझने के लिए, तो वो होता है स्कीमा। एसिमिलेशन, एसिमिलेशन क्या होता है? Using an existing schema to deal with a new object और सिचुएशन। अब हमारी स्कीमा जो है हमने बिल्ड कर ली, हमारे पास स्कीमा हमारा बन गया। अब हमारे लाइफ में कोई सिचुएशन आती है, कोई न्यू सिचुएशन आती है, तो उस न्यू सिचुएशन में हम वो स्कीमा को यूज़ कैसे करेंगे और कैसे डील करेंगे उस सिचुएशन से, सो वो होता है एसिमिलेशन। आगे हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, फिलहाल कंसेप्ट क्लियर करते हैं।
Third is accommodation. Accommodation क्या होता है? चेंजिंग और altering our existing schema in light of new information. हमारा स्कीमा डेवलप हो गया, हमने बना लिया, हम फिर सिचुएशन आई और हमने उसको यूज़ करने की कोशिश की, हमारा जो भी स्कीमा था उसको हमने न्यू सिचुएशन में यूज़ करने की कोशिश की, लेकिन वो सिचुएशन के हिसाब से सही नहीं बैठी, तो हमने हमारे स्कीमा को थोड़ा चेंज किया और उसमें थोड़ा जो है ऑल्टर करने की कोशिश की। जो भी हमारा एग्जिस्टिंग स्कीमा था, जो भी नॉलेज था, उसमें हमने थोड़े चेंजेस लाए। फिर next is equilibration, a balance between applying previous knowledge, that is assimilation, and changing behavior to account for new knowledge, that is accommodation. Equilibration क्या होता है? मतलब एसिमिलेशन और अकोमोडेशन में बैलेंस मेंटेन करने को बोलते हैं इक्विलिब्रेशन। अगर हमारे सामने न्यू सिचुएशन आती है और हम हमारे एग्जिस्टिंग स्कीमा को लेकर जो है वो सिचुएशन से डील करते हैं, फिर अगर हम चेंज नहीं कर पा रहे हैं तो ये डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा, लेकिन अगर हम चेंज कर देते हैं तो यहाँ पर इक्विलिब्रेशन हो जाता है। बात समझ आ रही है? अब इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। यहाँ पर एक बॉय है, उस, उसने एक बर्ड को देखा। अब यहाँ पर उसका स्कीमा डेवलप हुआ कि ये क्या है, बर्ड है, ठीक है। नेक्स्ट डे वो अपनी सिस्टर के साथ जाता है, समझ लो पार्क में जाता है या कहीं भी, तो यहाँ पर उसके सामने न्यू सिचुएशन आ रही है। न्यू सिचुएशन ये है कि वो एयरप्लेन देखता है और एयरप्लेन को देखने के साथ ही वो बोल देता है कि ये क्या है, बर्ड है। अब उसका जो भी स्कीमा था उसने न्यू सिचुएशन में उसको एसिमिलेट किया, मतलब उसने अप्लाई किया न्यू सिचुएशन में। नई सिचुएशन जब आई उसके सामने आई तो उसने उस चीज़ को अप्लाई किया। अप्लाई करने के बाद जब उसके सिस्टर ने कहा कि ये जो है बर्ड नहीं है बल्कि क्या है, एरोप्लेन है, तो यहाँ पर उसने अपने जो स्कीमा था, एग्जिस्टिंग स्कीमा था, नॉलेज था उसका, उसको चेंज किया, ऑल्टर किया और फिर उसके बाद जब वो नेक्स्ट डे गया तो उसने डिफरेंस समझ लिया कि बर्ड किसको बोलते हैं और एरोप्लेन किसको बोलते हैं। बर्ड एक लिविंग थिंग है और जो एरोप्लेन है वो एक नॉन लिविंग थिंग है। तो इस तरीके से वो न्यू स्कीमा को अकोमोडेट कर लेता है। तो ये हुआ स्कीमा एसिमिलेशन और अकोमोडेशन। स्कीमा वो है जो एक नॉलेज होती है हमारे दिमाग में किसी भी चीज़ को लेकर, जिससे हम अपने वर्ल्ड को समझने की कोशिश करते हैं। एसिमिलेशन वो है जो हमें हेल्प करता है न्यू सिचुएशन में वो स्कीमा को यूज़ करने के लिए। अकोमोडेशन क्या है अकोमोडेशन मतलब हमारी अगर स्कीमा नई सिचुएशन के साथ मैच नहीं कर रही है तो हम उसमें जो भी चेंजेस करते हैं और जो भी ऑल्टर करते हैं तो वो होता है अकोमोडेशन। इक्विलिब्रेशन क्या होता है? अगर हम सही तरीके से एसिमिलेशन और अकोमोडेशन कर लेते हैं तो वो होता है, वो होता है इक्विलिब्रेशन। अगर हम ये चीज़ नहीं कर पाएंगे तो क्या हो जाएगा? डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा। और एसिमिलेशन और अकोमोडेशन को ही अडेप्टेशन भी बोलते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम स्टेजेस की और देखते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट के स्टेजेस कितने होते हैं। कॉग्निटिव डेवलपमेंट के चार स्टेजेस हैं। सबसे पहला जो स्टेज है वो है Sensory Motor Stage, जो कि बर्थ से दो साल तक का रहता है। Second stage is pre operational stage, जो दो साल से सात साल तक का रहता है। Third stage is concrete operational stage, जो सात से ग्यारह साल तक रहता है। और लास्ट है हमारा फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जो कि ग्यारह से एडल्टहुड तक रहता है। ये चारों स्टेज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला स्टेज है हमारा sensory motor stage. Sensory motor stage होता है बर्थ से लेके टू इयर्स तक का। अब यहाँ पे बच्चा अपने सेंसेस से और अपने मोटर एक्शन से जो है वर्ल्ड को समझने की कोशिश करता है। ठीक है, the child tries to make senses of the world during this stage by coordinating sensory experiences with motor action. मतलब सेंसेशन से और मूवमेंट्स को कोऑर्डिनेट करके वो अपने वर्ल्ड को समझने की कोशिश करता है कि वर्ल्ड वर्क कैसे करता है, चीज़ें वर्क कैसे करती है, उसके सराउंडिंग्स को समझने की कोशिश करता है वो ये दोनों चीज़ को कोऑर्डिनेट करके। ठीक है, और यही स्टेज में ऑब्जेक्ट परमानेंस भी डेवलप होता है एक बच्चे के अंदर, जो कि बहुत ही मेन एलिमेंट है ये स्टेज का। ये स्टेज के सिक्स सब स्टेजेस भी है जो हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो बढ़ते हैं सिक्स सब स्टेजेस की तरफ और समझते हैं उन सब स्टेजेस को। Sensory Motor Stage के छह सब स्टेजेस है। सबसे पहला है stages of reflex activities, second is primary circular reaction, third is secondary circular reaction, fourth is coordination of reaction, fifth is tertiary circular reaction and last is early representational thought. ये हर एक स्टेज को हम डिटेल में पढ़ेंगे और बच्चे की डेवलपमेंट इसमें कैसे होती है उन सब चीज़ें, चीज़ों के बारे में हम समझने की कोशिश करेंगे। Sensory Motor Stage का जो सबसे पहला सब स्टेज है वो है स्टेजेस ऑफ रिफ्लेक्स एक्टिविटीज़।
यहाँ पर ये स्टेज में बच्चा रिफ्लेक्स एक्शन से, इनबॉर्न रिफ्लेक्सेस से अपने एनवायरनमेंट को समझने की कोशिश करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक बच्चे के पास अपना फिंगर लेके जाओगे उसको ब्रश करवाने के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली आपका फिंगर जो है सक करने लगेगा। क्यों? क्योंकि वो सकिंग जो है वो उसका इनबॉर्न रिफ्लेक्स है, ठीक है, वो ऑटोमेटिकली होगा, इंटेंशनली नहीं कर रहा है, वो अनइंटेंशनली वो चीज़ हो रही है उससे। तो ये होता है रिफ्लेक्स एक्टिविटी। तो उन्हीं चीज़ों से वो अपने एनवायरनमेंट को समझने की कोशिश करता है रिफ्लेक्स एक्शन से। सेकेंड स्टेज है primary circular reaction. Primary circular reaction में स्कीमा और सेंसेशन जो है दोनों कोऑर्डिनेट होते हैं। प्राइमरी का मतलब क्या होता है? इन्फेंट मतलब जो बेबी है, जो बच्चा है, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी ही बॉडी पे फोकस करता है, उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी बॉडी पर रहता है। और सर्कुलर मतलब रेपिटेशन, कोई भी चीज़ का रिपीट होना या रिपीट उसको करना। तो यहाँ पर बच्चा क्या करता है, अपने एक्शंस को रिपीट करता है, ठीक है, अपने एक्शंस को रिपीट करता है। Actions are repeated because the infants finds them pleasurable, क्योंकि उसको अच्छा लगता है वो चीज़ करना। फॉर एग्जाम्पल, थंब उसको सक करने बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसको ऐसा करने से जो है प्लेजर मिलता है, खुशी मिलती है वो चीज़ करने से, वो एक्शन परफॉर्म करने से, रिपीट करने से उसको अच्छा लगता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेज है secondary circular reaction. Secondary circular reaction में क्या होता है, the child becomes more focused on the world and begins to intentionally repeat their action to get a response from the environment. मतलब यहाँ पर वो वर्ल्ड पे ज़्यादा फोकस करने लगता है और वो अपने एक्शंस को रिपीट करने लगता है ताकि उसको अपने एनवायरनमेंट से रिस्पॉन्स मिल सके, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, वो कोई भी टॉय अगर उसके आसपास है तो वो टॉय को, वो खिलौने को जानबूझ के वो उठाकर जो है सक करेगा ताकि उसको अपने एनवायरनमेंट से रिस्पॉन्स मिले, अपने पेरेंट्स से या जो भी केयर गिवर है उससे उसको रिस्पॉन्स मिले। तो इसीलिए वो चीज़ इंटेंशनली अपने एक्शंस को रिपीट करता है। फिर जो सेकेंड पॉइंट है वो है the thing which is out of sight is out of mind. वो ये समझते हैं, ये स्टेज में बच्चा ये समझता है कि जो चीज़ उसके सामने है वो आ, वही चीज़ है और अगर जो चीज़ उसके सामने नहीं है वो चीज़ उनके लिए एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। अगर आप एक बच्चे के सामने टेडी बेयर या डॉल रख दो तो वो आ, उनसे खेलता रहेगा, और अगर एक आ, मिनट के लिए या एक सेकंड के लिए भी आप उनके सामने से वो चीज़ हटा दो, गायब कर दो, तो वो वो सोचेंगे कि ये चीज़ अब एग्जिस्ट ही नहीं करती है। तो इसीलिए इसको ये चीज़ को बोला जाता है the thing which is out of sight is out of mind. वो ये स्टेज में होता है, ठीक है। मतलब वो ये सोचते हैं कि ऑब्जेक्ट परमानेंस यहाँ पर उनका मतलब डेवलप नहीं हुआ होता है, उनको नहीं पता कि ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है। वो सिर्फ यही सोचते हैं कि जो चीज़ सामने है वही एग्जिस्ट करती है और जो चीज़ सामने नहीं है, वो एग्जिस्ट नहीं करती है। Next is coordination of reaction. Coordination of reaction में क्या होता है, after repeatedly observing that certain action lead to certain consequences, infants gradually acquire knowledge of cause effect relationship. मतलब यहाँ पर जो है रिपीटेडली ऑब्जर्व करने के बाद वो ये देखते हैं कि कुछ कुछ एक्शन के कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी है, ठीक है, तो उनसे उनको कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप की नॉलेज होने लगती है। उनको समझ आने लगता है कि कोई कोई ऑब्जेक्ट्स के कुछ स्पेसिफिक क्वालिटीज़ भी है, जैसे कि रैटल को अगर हम रैटल उनको खेलने के लिए दे दें तो वो रैटल को शेक करेंगे तो उनको समझ में आ जाएगा कि रैटल को शेक करने के बाद जो है साउंड एक पैदा होता है। तो ये कॉन्सिक्वेंसेस है एक्शन का। तो ये होता है कोऑर्डिनेशन ऑफ रिएक्शन। यही स्टेज में ऑब्जेक्ट परमानेंस भी उनको समझ आने लगता है। ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है कि आ, मतलब कोई भी उनके सामने चीज़ रख दी जाए और फिर कुछ देर बाद अगर हटा ली जाए तो वो ये यहाँ पर ये सोचते हैं कि नहीं, हमारे सामने से जो चीज़ हटी है वो एग्जिस्ट करती है। तो ये स्टेज में ये चीज़ उनको डेवलप हो जाती है, ऑब्जेक्ट परमानेंस उनको आ जाता है। पीकाबू बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है इस स्टेज का। ये एक गेम है जिससे हम बच्चों का ऑब्जेक्ट परमानेंस पता कर सकते हैं कि उनके अंदर ये चीज़ अभी जो है एक्वायर हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। कभी-कभी आपने देखा होगा आप बच्चों के साथ अगर खेल रहे हो लुक्का छुपी, तो अगर आप छुप जाते हैं तो वो आपको कैसे ढूँढने लगते हैं। तो यही चीज़ बताती है कि उनको समझ आ गया है कि जो चीज़ उनके नज़र के सामने से हटी है वो हमेशा के लिए नहीं हटी है, बल्कि जो है टेम्पररी हटी है, और वो चीज़ उनको, वो चीज़ को वो ढूंढ लेते हैं। ऑब्जेक्ट परमानेंस उनको वहाँ पर समझ आने लगता है, ठीक है। Next stage is tertiary circular reaction. Tertiary circular reaction को ट्रायल एंड एरर स्टेज भी बोलते हैं। अब यहाँ पर एक बच्चा क्या करता है, एक्सप्लोर करता है अपने सराउंडिंग्स को, make mistake and repeat their mistake to seek attention from their care givers. मतलब यहाँ पर एक्सप्लोर करने के साथ साथ वो जो, जो है गलती भी करता है और वो गलती को रिपीट भी करता रहता है ताकि उसके जो पेरेंट्स हैं उस पर अटेंशन दे, उस पर ध्यान दे, जो भी उसके केयर गिवर्स हैं, जो भी गार्जियन हैं, वो उस पर जो है अटेंशन दे। तो इसलिए वो अपने मिस्टेक्स को रिपीट भी करता रहता है, डिफरेंट डिफरेंट साउंड भी ट्राई करता है, एक्शन कभी-कभी करने लगता है ताकि उसको अपना जो है रिस्पॉन्स मिले अपने केयर गिवर्स से। The last stage is early representational thoughts. Early representational thought में क्या होता है, the child focus more on mental activities rather than physical action. Physical action से ज़्यादा बच्चा फोकस किस पे करता है, मेंटल एक्टिविटीज़ पे। मतलब अगर एक जो है पेरेंट्स उसके सामने कोई भी चीज़ पढ़ेंगे या गाएंगे तो वो चीज़ को वो रिकॉल करता है, मतलब दोबारा गाता है अपने लैंग्वेज में जैसे वो गा सकता है। इमिटेट करता है बिहेवियर को, कॉपी करता है एक दूसरे के बिहेवियर को। तो ये सारी चीज़ वो कैसे कर सकता है? मेंटल ऑपरेशन के थ्रू। तो यहाँ पर वो मेंटल एक्टिविटीज़ पे ज़्यादा फोकस करता है। इन सब स्टेजेस को याद करने के लिए आपके सामने एक बहुत ही ब्यूटीफुल ट्रिक है जिससे आपको ये सारे स्टेज बहुत ही अच्छे से याद हो जाएंगे। और वो ट्रिक ये है, in school primary secondary can take education. ये ट्रिक से आपको जो है सेंसरी मोटर के छः सब स्टेजेस बहुत ही आसानी से याद रहेंगे। तो आपको ये ट्रिक याद कर लेनी है। क्या है? In school primary secondary can take education. School से आता है stages of reflex activities, primary से आता है प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शन, सेकेंडरी से है सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शन, कैन से है कोऑर्डिनेशन ऑफ रिएक्शन, टेक से है tertiary circular reaction and last है एजुकेशन से अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट। तो आई होप आपको ये छह सब स्टेजेस याद करने में आसानी हो और कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये ट्रिक आप हमेशा याद रखिए, आपको स्टेजेस याद रहेंगे। Sensory motor stage के बाद जो स्टेज आता है वो है प्री ऑपरेशनल स्टेज, जो कि दो से सात साल तक के रहता है। During this stage young children can think about things symbolically. मतलब यहाँ पर बच्चे जो है चीज़ों को सिम्बॉलिकली लेकर जो है सोचते हैं। अब सिम्बॉलिकली कैसे सोचते हैं? फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बच्चे को हॉर्स राइडिंग करनी है तो वो हॉर्स राइडिंग कैसे करेगा? एक ब्रूम उठा लेगा, एक झाड़ू उठा लेगा और उस पर बैठ के वो है वो जो है राइड करने लगेगा। वो ब्रूम को, वो झाड़ू को वो समझने लगेगा कि हॉर्स है और फिर उसी से खेलने लगेगा। तो ये होता है सिम्बॉलिकली चीज़ों को सोचना। मतलब यहाँ पर सिंबल क्या है? ब्रूम, और वो ब्रूम को सिंबल किसका समझ रहा है? हॉर्स का। तो इस तरीके से वो चीज़ों को समझने लगता है और सोचने लगता है ये स्टेज में। They begin to use language, memory and imagination. मतलब यही स्टेज में उनका लैंग्वेज डेवलपमेंट भी होने लगता है और उनकी मेमोरी और इमेजिनेशन भी शुरू होने लगती है। ये स्टेज में सबसे मेन क्या होता है? उनका लैंग्वेज डेवलपमेंट। और सेंसरी मोटर स्टेज में उनका क्या होता है? ऑब्जेक्ट परमानेंस वो एक्वायर करने लगते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि सेंसरी मोटर स्टेज में वो ऑब्जेक्ट परमानेंस एक्वायर करते हैं और प्री ऑपरेशनल स्टेज में वो लैंग्वेज डेवलपमेंट जो है उनका होना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर ये पिक्चर में आप देख सकते हैं एक बच्चा है अपने फादर के बैक पे बैठा हुआ है और अपने आप को क्या हीरो समझ रहा है, ठीक है। मतलब यहाँ पर वो एज्यूम कर रहा है कि वो हॉर्स पे चल रहा है, हॉर्स राइडिंग कर रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर उसको ये चीज़ बहुत खुशी देती है और सिम्बॉलिकली होके यहाँ पर वो चीज़ों को समझने लगता है।
There are two sub stages of this stage. अब ये स्टेज के भी दो सब स्टेजेस हैं, ठीक है। अब वो क्या है वो हम देखते हैं। So first stage is pre conceptual stage. अब प्री कंसेप्चुअल स्टेज में क्या होता है, बच्चे बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक बिहेवियर दिखाने लगते हैं और उनको अपने पॉइंट ऑफ व्यू के अलावा किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू समझ में नहीं आता है, ठीक है। सेकेंड इज एनिमिज्म। वो एनिमिज्म बिहेवियर दिखाने लगते हैं, मतलब वो नॉन लिविंग थिंग से बातें करने लगते हैं। जैसे कि आप ये पिक्चर में देख सकते हो, एक बेबी गर्ल एक टेडी बेयर से बात कर रही है, जैसे वो टेडी बेयर उसकी बातों को सुन रहा है। तो ये होता है एनिमिज्म, मतलब नॉन लिविंग को लिविंग समझकर उससे बातें करना। तो ये स्टेज में बच्चे ये चीज़ करने लगते हैं। सेकेंड स्टेज है इंटुइटिव स्टेज। अब ये स्टेज में क्या होता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी आती है कंजर्वेशन समझने के लिए। अब कंजर्वेशन क्या होता है, अब यहाँ पर एक बच्ची है, उसके सामने टीचर ने दो ग्लास रखा है जूस का, उसमें सेम अमाउंट ऑफ जूस है। अब टीचर क्या कर रही है, एक ग्लास को दूसरे ग्लास में ट्रांसफ़र कर दे रही है, जो भी जूस है उसको ट्रांसफ़र कर दे रही है, ठीक है। बच्चे का रिएक्शन देखिए आप, वो शॉक हो गई है। अब उससे पूछ रही है टीचर के दोनों ग्लास में से कौन से ग्लास में ज़्यादा जूस है, तो वो कहती है कि ये ग्लास में, जो ग्लास टॉल है। और उससे रीज़न पूछती है तो वो कहती है कि क्योंकि ये टॉल है इसलिए इसमें ज़्यादा जूस है। तो यहाँ पर बच्चों को कंजर्वेशन समझ में नहीं आता है, उनको ये समझ में नहीं आता कि वॉल्यूम और क्वांटिटी चेंज नहीं होती है शेप और साइज़ के बदलने से। ये स्टेज में बच्चे चीज़ों को रिवर्स वे में नहीं सोच पाते हैं, कैन नॉट डू रिवर्सिबल थिंकिंग, मतलब वो वन से लेके ट्वेल्व तक काउंट कर सकते हैं ईजीली, बट ट्वेल्व से वन काउंट करने बोलेंगे, उल्टी गिनती अगर हम उन्हें करने बोलेंगे तो वो चीज़ वो नहीं कर पाएंगे। रिवर्सिबल काउंटिंग उनको नहीं आती है क्योंकि उनकी थिंकिंग रिवर्स नहीं हो पाती है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। अब कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज होता है सेवन टू इलेवन ईयर्स तक का। यहाँ पर जो बच्चे हैं can do operation on concrete objects but find it hard to solve abstract problems. वो कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम तो सॉल्व कर सकते हैं लेकिन अब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम्स वो सॉल्व नहीं कर पाते हैं, वो उनको जो है डिफ़िकल्ट पड़ता है, हार्ड पड़ता है। अगर मैं स्टूडेंट के सामने या बच्चों के सामने कैंडीज़ रख दूँ और उसको काउंट करने बोलूँ या उसको ऐड करने बोलूँ तो वो चीज़ वो कर लेंगे क्योंकि वो ऑब्जेक्ट्स को छू सकते हैं, देख सकते हैं, तो इसीलिए वो उनके लिए आसान है। लेकिन अगर वहीं पर मैं उनको फॉर्मूला दे दूँ कोई और फॉर्मूला से जो है उनको प्रॉब्लम दे दूँ और सॉल्व करने बोलूँ तो वो चीज़ वो नहीं कर पाएंगे, वो चीज़ उनके लिए हार्ड हो जाती है। तो अब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम सॉल्व करना उनके लिए डिफ़िकल्ट है ये स्टेज में। Begin to understand the concept of conservation.
कंजर्वेशन का कंसेप्ट उनको समझ में आने लगता है कि जो है क्वांटिटी और वॉल्यूम चेंज नहीं होता है शेप और साइज़ के बदलने से। तो ये चीज़ उनको समझ में आने लगती है ये स्टेज में। अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिवर्सिबिलिटी, रिवर्सिबिलिटी वो रिवर्सिबिलिटी भी समझने लगते हैं कि रिवर्सिबिलिटी क्या होता है। मतलब आ, वो वन टू अगर हंड्रेड बोल सकते हैं तो हंड्रेड से वन की तरफ भी आ सकते हैं, स्टार्ट पॉइंट से एंड पॉइंट की तरफ जा सकते हैं तो एंड पॉइंट से स्टार्ट पॉइंट की तरफ भी आ सकते हैं। तो वो होता है रिवर्सिबिलिटी। तो ये स्टेज में उनको रिवर्सिबिलिटी भी समझ आने लगती है। एलिमिनेशन ऑफ ईगोसेंट्रिज्म, ईगोसेंट्रिक भी होते हैं वो प्रीवियस स्टेज में, बट ये स्टेज में वो चीज़ एलिमिनेट हो जाती है, वो ईगोइस्टिक नहीं होते हैं। During this stage the child begin to develop transitivity, seriation, classification and decentric. अब ये सारे टर्म्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो एक एक टर्म को हम एक एक पिक्चर से समझेंगे। ये सब चीज़ उनके अंदर डेवलप होने लगती है ये स्टेज में। सबसे पहले होती है डेवलप ट्रांजिटिविटी। अब ट्रांजिटिविटी क्या होता है, वो कोई भी चीज़ को सीक्वेंस वाइज ऑर्डर में जो है अरेंज कर सकते हैं, बड़े से छोटा या फिर छोटे से बड़ा, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में वो वो चीज़ को लगा सकते हैं या बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक बच्चा जो है अपने ऑब्जेक्ट को या फिर अपने जो है टॉय को, खिलौने को कैसे छोटे से बड़ा या बड़े से छोटे की तरफ लगा रहा है, तो ऐसा वो कर सकते हैं। ये स्टेज में उनको समझ आने लगता है। तो ये होता है ट्रांजिटिविटी। अब सीरिएशन क्या होता है? सीरिएशन मतलब वो लॉजिकल रिलेशनशिप समझने लगते हैं चीज़ों के बीच में। उनको समझ आने लगता है कि कैसा लॉजिकल रिलेशनशिप बन रहा है चीज़ों में। यहाँ पर ये पिक्चर में जैसे A is bigger than B and B is bigger than C, then A must be bigger than C. तो इस तरीके का लॉजिक उनको समझ में आने लगता है। ये होता है सीरिएशन। ठीक है बात। फिर होता है क्लासिफिकेशन। अब क्लासिफिकेशन क्या है, वो कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से या अपीयरेंस के हिसाब से या फिर साइज़ के हिसाब से चीज़ों को क्लासीफाई कर सकते हैं और बता सकते हैं कि ये चीज़ इसमें आती है, ये चीज़ उसमें आती है। तो वो होता है classification. For example animal classification की अगर बात करें तो उसमें दो वो क्लासीफाई कर सकते हैं कि एक वर्टेब्रेट्स होते हैं और एक इनवर्टेब्रेट्स। वर्टेब्रेट्स में कौन कौन से एनिमल्स आते हैं वो चीज़ वो क्लासीफाई कर सकते हैं, और इनवर्टेब्रेट में कौन से आते हैं वो चीज़ भी वो बता सकते हैं। तो इस तरीके से वो क्लासिफिकेशन भी कर सकते हैं ये स्टेज में। लास्ट है हमारा डिसेंट्रिक। डिसेंट्रिक क्या होता है, वो जो प्रीवियस स्टेज में जब वो होते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने ही पॉइंट ऑफ व्यू को समझते हैं, लेकिन जब वो ये स्टेज में आते हैं और ये एज में आते हैं तो वो डिसेंट्रिक हो जाते हैं। मतलब वो अपना पॉइंट के साथ साथ दूसरे के भी पॉइंट को समझने लगते हैं, दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को भी जो है अच्छे से समझते हैं और सुनते हैं।
तो ये होता है डिसेंट्रिक। सो ये सारे टर्म्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये सारे पिक्चर्स से ये सब टर्म्स याद रहेंगे। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट स्टेज की तरफ। नेक्स्ट एंड लास्ट स्टेज है हमारा फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। ये स्टेज होता है 11 ईयर्स से एडल्टहुड तक का। अब ये स्टेज में बच्चों की थिंकिंग मूव होती है फ्रॉम कंक्रीट टू अब्स्ट्रैक्ट। पहले उनकी कंक्रीट, अ, जो है थिंकिंग ही रहती है, मतलब कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स को देख के ही उसको सॉल्व कर सकते हैं, अब्स्ट्रैक्ट चीज़ें सॉल्व नहीं कर सकते हैं, अब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते हैं। बट ये स्टेज में वो कंक्रीट से अब्स्ट्रैक्ट की तरफ आ जाते हैं और अगर हम उनके सामने अब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम रखते हैं तो वो चीज़ वो सॉल्व कर ले जाएँगे और कर ले जाते हैं। ठीक है। Use symbols related to abstract concept. अगर हम कोई भी उनके सामने प्रॉब्लम रखें, फॉर एग्जांपल अगर मैं उनके सामने प्रॉफिट एंड लॉस का एग्जांपल दूं और, अ, वो प्रॉब्लम दूं, उनको सॉल्व करने बोलूं, तो वो कॉस्ट प्राइस का, सेलिंग प्राइस का, प्रॉफिट लॉस, हर एक का सिंबल यूज़ करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से वो सिंबल यूज़ करते हैं अब्स्ट्रैक्ट प्रॉब्लम में, और ये स्टेज में उनको वो चीज़ समझ में आने लगती है कि सिंबल हमको कैसे यूज़ करना है प्रॉब्लम्स में। Skills such as logical thought, deductive reasoning and systematic planning also emerges. अब यही स्टेज में उनकी जो थिंकिंग है, उनकी जो थॉट्स है, वो लॉजिकल होने लगते हैं, डिडक्टिव रीजनिंग आने लगती है, मतलब वो फॉर्मूला से, अ, जो है एग्जाम्पल की तरफ आ सकते हैं। सिस्टमैटिक प्लानिंग ऑल्सो इमर्जेस, और हर एक प्रॉब्लम को सिस्टमैटिक वे में सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, develop inductive as well as deductive logic. Inductive और डिडक्टिव दोनों लॉजिक उनको समझ में आने लगता है, मतलब वो एग्जाम्पल टू रूल भी जा सकते हैं जो कि इंडक्टिव है, और रूल टू एग्जाम्पल भी जा सकते हैं जो कि डिडक्टिव है। अगर हम उनको कोई भी फॉर्मूला दे देंगे तो वो फॉर्मूला को जो है प्रॉब्लम में डाल के उसको सॉल्व भी कर सकते हैं। तो ये होता है, अ, डिडक्टिव लॉजिक। तो अब बात करते हैं एजुकेशनल इम्प्लीकेशन की। So this theory provides broad development perspective to the teachers and curriculum designer to make a better curriculum for the children. मतलब ये थियोरी हमें बताती है कि टीचर को या Curriculum डिज़ाइनर को कैसा Curriculum बनाना चाहिए बच्चों के लिए, कैसा सिलेबस बनाना चाहिए बच्चों के लिए। तो हर स्टेज में बच्चों की जो, अ, थिंकिंग होती है, जो माइंड होता है वो अलग होता है, तो हमें उनके नीड्स के हिसाब से, उनके एज के हिसाब से हमें सिलेबस बनाना है। ठीक है। Use collaborative as well as individual activities because kids learn as much from each other as from parents or teachers. मतलब यहाँ पे हमें इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ के साथ-साथ हमें ग्रुप एक्टिविटीज़ भी करवानी है, क्योंकि बच्चा ग्रुप वर्क में ज़्यादा अच्छे से सीखता है, मतलब उतना वो पेरेंट्स और टीचर से नहीं सीखता जितना अपने दोस्तों के साथ, अपने पीयर्स के साथ सीख जाता है। तो इसलिए एक टीचर को, अ, ग्रुप एक्टिविटीज़ भी करवानी चाहिए इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ के साथ-साथ।
Emphasis on discovery approach in learning because child learn faster by doing things rather than hearing about them. मतलब यहाँ पर बच्चा जो है अपनी लर्निंग को खुद डिस्कवर करता है, ठीक है। तो पियाजे बोलते हैं कि बच्चा जो है वो एक लिटिल साइंटिस्ट है, अपनी लर्निंग को वो खुद डिस्कवर करता है। और यहाँ पर अगर हम कोई चीज़ उसको करने देंगे, कोई एक्सपेरिमेंट करने देंगे, तो वहाँ पर वो ज़्यादा सीखता है। लर्निंग बाय डूइंग भी यहाँ पर होती है और बच्चा करके जल्दी सीखता है rather than hearing about them, और ना कि सुन के। तो सुन के वो उतना अच्छा नहीं सीखेगा, वो चीज़ के बारे में उतना अच्छा नहीं जानेगा जितना अच्छा वो तब समझेगा जब वो खुद चीज़, खुद से वो चीज़ करेगा, ठीक है। Co-curricular activities have equal importance as that of curricular experiences in the cognitive development of children. मतलब ये थ्योरी में को करिकुलर एक्टिविटीज़ का भी इतना ही इम्पोर्टेंस दिया गया है जितना Curriculum, करिकुलर एक्टिविटीज़ को दिया गया है। मतलब प्रोजेक्ट्स को और ग्रुप वर्क जो हम एक्टिविटीज़ करवाते हैं स्टूडेंट को वो, तो ये सारे एक्टिविटीज़ को को करिकुलर कहा जाता है। तो इन सबको भी उतना ही इम्पोर्टेंस देना चाहिए एक टीचर को जितना वो करिकुलर एक्टिविटीज़ को देती है। And last is use props and other visual aids to support learning. और जब हम स्टूडेंट को पढ़ा रहे हो और स्पेशली uh, छोटे बच्चों को, तो हमें जो है विजुअल एड्स यूज़ करना चाहिए, प्रॉप्स कुछ यूज़ करना चाहिए ताकि उनको ज़्यादा समझ में आए। कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स यूज़ करने चाहिए क्योंकि वो जब चीज़ों को देखते हैं तो उनकी लर्निंग वहाँ पर और ज़्यादा बेस्ट होती है। तो उनकी लर्निंग को अच्छा करने के लिए हमें जो है विजुअल एड्स का यूज़ करना चाहिए, प्रॉप्स का यूज़ करना चाहिए। अब हम ये थियोरी के कुछ प्रोज एंड कॉन्स देख लेते हैं। पियाजे की थ्योरी को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है साइकोलॉजी और एजुकेशन में, ठीक है। Piaget's work generated interest in developmental psychology. He changed how people view the child's world and their methods of studying children. मतलब पियाजे के वर्क से, पियाजे के काम से बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट जनरेट हुआ था साइकोलॉजी में, और जो दूसरे साइकोलॉजिस्ट हैं उनका भी व्यू चेंज हुआ था, उनका भी जो है एक ओपिनियन चेंज हुआ था बच्चों के वर्ल्ड को लेकर, और जिस तरीके से वो बच्चे को, बच्चों को पढ़ते थे वो चीज़ चेंज हुई थी पियाजे की थ्योरी के बाद। तो ये सपोर्ट मिला था उनको। Second is a number of instructional strategies have been derived from Piaget's work. Strategies भी डिराइव किए गए पियाजे की थ्योरी के बाद, जैसे कि हम सपोर्टिव एनवायरनमेंट दे के भी, प्रोवाइड करके भी स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं, सोशल इंटरेक्शन करवा सकते हैं, उसको भी यूज़ कर सकते हैं, पीयर टीचिंग करवा सकते हैं, और ग्रुप एक्टिविटीज़ करवा सकते हैं। तो ये सब स्ट्रैटेजीज़ यूज़ करके हम स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं। तो ये सब स्ट्रैटेजीज़ जो है डिराइव की गई पियाजे के वर्क के बाद, उनकी थियोरी के बाद। अब इनकी थियोरी को क्रिटिसाइज़ इसलिए किया गया क्योंकि जो सैम्पल थे वो बहुत ज़्यादा बायस्ड थे, स्मॉल थे एंड वेरी होमोजेनस, सबका जेनेटिक, अ, जो स्ट्रक्चर था वो सेम था, all had a similar genetic heritage and environment. पियाजे ने अपने ही बच्चों को यूज़ किया था, अपने ही तीन बच्चों को यूज़ किया था अपने, अ, थियोरी के लिए और उनको इन्फेंसी से पढ़ना चालू किया था और उसके बाद अपनी थ्योरी को दिया था। तो इसलिए जो सैम्पल है वो बहुत ज़्यादा बायस्ड है, स्मॉल है। अब सबका ही सेम एनवायरम, एनवायरनमेंट भी है, किसी का भी अलग नहीं है और सब के सब जो है, अ, उनका जो बैकग्राउंड है वो बहुत ही ज़्यादा high socio, socio economic background है, किसी का भी लो, अ, सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड नहीं है। तो इसीलिए ये जो सैम्पल है वो बहुत ज़्यादा बायस्ड हो जाता है, इसलिए इनकी थियोरी को क्रिटिसाइज़ किया गया है। Second is Piaget did not consider the effect of social setting and culture on cognitive development. पियाजे ने अपनी पूरी थ्योरी में कहीं भी जो है सोशल और कल्चर की बात नहीं की है कॉग्निटिव डेवलपमेंट में, उन्होंने ये चीज़ को, अ, जो है बिल्कुल भी कंसिडर नहीं किया गया है। तो इन चीज़ों की वजह से इस, इनकी थ्योरी को क्रिटिसाइज़ किया गया है। सो आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा और अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आगे की वीडियोस के लिए stay tuned with my channel guys. Thanks for watching.